नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। जो साथी एपीआर भरे हैं, एपीआर का सेकंड पार्ट, उसको जब सबमिट करते हैं तो एक प्रकार की समस्या काफ़ी साथियों को आ रही है। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि वो समस्या का कारण क्या है और उसका समाधान क्या हो सकता है। जब हम सबमिट करते हैं तो इस प्रकार की चीज़ आ जाती है कि column name and number supplies values does not match, इस प्रकार का मैसेज आता है और हमारा सबमिट नहीं हो पाता है। अब इसका कारण क्या हो सकता है, अभी मैं आपको एक इसकी जो इमेज आती है वो दिखाता हूँ। इस प्रकार से इमेज आती है। जब ओटीपी भेजते हैं तो हमारा जो फॉर्म है वो सबमिट नहीं हो पाता है। तो आइए चलते हैं एपीआर में और जानते हैं इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं और क्या समाधान हमें करना चाहिए। यह एपीआर पार्ट सेकंड का जो फर्स्ट स्टेप है एप्लीकेशन फॉर्म। यहाँ पर एक मुख्य समस्या ये है कि जितने भी कॉलम दे रखे हैं हमको सभी में एंट्री करनी है, कोई भी कॉलम छोड़ना नहीं है। यदि कोई एंट्री नहीं है तो उसमें नील या हमको जीरो भर देना है। यदि हम ये करते हैं तो हमारी समस्या जो है वो सॉल्व हो जाएगी। जैसे पहला पॉइंट आ जाता है, यहाँ पर निर्धारित लक्ष्य भरने हैं तो आप 100% भरिए और वास्तविक उपलब्धि है वो भी आप लगभग 100% भरिए। कम भरेंगे तो आपको कारण देना होगा। यदि कोई कारण नहीं है तो इसमें आप नील भर दें, एन I L करके आप नील भर सकते हैं या फिर हिंदी में भी आप भर सकते हैं। ऐसे ही परीक्षा परिणाम आपकी जितनी भी कक्षाएं संबंधित पे लागू होती हैं उनको आपको सभी की एंट्री करनी है। मान लीजिए कि आप किसी कक्षा में नहीं पढ़ाते हैं तो आप कुल विद्यार्थी और उत्तीर्ण विद्यार्थी तो आप भर नहीं सकते हैं। आप जो जो क्लास में पढ़ाते हैं वहीं सेलेक्ट करनी है। और कुल विद्यार्थियों की संख्या उत्तीर्ण और 60% से अधिक प्राप्त करने वाले, तो कोविड काल में तो लगभग सभी ने 60% से ज़्यादा ही प्राप्त किए हैं। इस प्रकार के आपको सेव कर देने हैं। यदि आप एक से ज़्यादा क्लास पढ़ाते हैं तो सेव करने के बाद में दूसरा कॉलम इसी प्रकार का नीचे आ जाएगा, उसको भी भर के सेव कर देना है। अन्य शैक्षणिक उपलब्धियों का उल्लेख, तो इसमें अभी आपको कुछ ना कुछ भरना है, इसको भी खाली नहीं छोड़ना है। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन में ऑनलाइन शिक्षा प्रदान की या फिर घर घर जाकर कार्य किया, इस प्रकार से। अब आता है वर्ष के दौरान प्राप्त प्रशिक्षण का विवरण। तो इस दौरान आपने जो भी प्रशिक्षण किया है उसमें सारे कॉलम भर के आपको सेव करना है। एक से ज़्यादा अगर प्रशिक्षण किया है तो उसी प्रकार से दूसरा कॉलम खुलेगा, वो भी आपको भर देना है। निरीक्षण सभी निरीक्षण अधिकारियों के लिए।
तो ये निरीक्षण अधिकारियों के लिए है, इसमें जो निरीक्षण अधिकारी हैं वो ही भरेंगे, अन्यथा आप इसमें नील कर सकते हैं या छोड़ सकते हैं। प्रतिवेदित अधिकारी द्वारा किए गए कार्यों का संक्षिप्त विवरण, इसमें भी आप नील भर सकते हैं। स्वास्थ्य परीक्षण यदि यस करेंगे तो आपको एक जो आपकी स्वास्थ्य परीक्षण का जो पेज है वो आपको अपलोड करना होगा, अन्यथा इसको नो रहने दे, कोई दिक्कत नहीं है। संपत्ति का विवरण आपको भर देना है, संपत्ति नहीं है तो आप इसमें नील नील भर देंगे। इसके बाद में जब आप सबमिट करेंगे तो आपकी जो समस्या आ रही थी उसका समाधान हो जाएगा और आराम से आपका सबमिट हो जाएगा, ओटीपी आ जाएगी, सारी चीज़ें आ जाएंगी और आपका जो एपीआर है वो कंप्लीट भरा जाएगा। तो साथियों इसमें यही चीज़ें थी कि जिसमें लिखने की चीज़ें हैं उसमें आप नील भर दें और कोई अंक गणितीय अगर कोई कॉलम है तो उसमें आप जीरो भर दें। उम्मीद करता हूं कि आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। यदि समस्या का समाधान होता है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस चैनल पर इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आते रहते हैं। Thanks for watching this video.